Hello friends, welcome to my channel. आज हम सूट के ऊपर सूट रखकर कुर्ती की Cutting करेंगे। तो इसके लिए हमने 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है और मेजरमेंट के लिए ये हमने कुर्ती ली है। तो सबसे पहले हमें इस कुर्ती को अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है, अभी हम इसे फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से इसको उठा के हमें फोल्ड करना है। इसको एकदम अच्छे से फोल्ड करेंगे, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है, यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। तो अभी हमें कुर्ती को लेना है। तो सबसे पहले हमें कुर्ती को फोल्ड करके रखना है इस तरह से। तो कुर्ती को हम बीच से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर अच्छे से एडजस्ट करते हुए रखेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। अब यहाँ पर जहाँ पर शोल्डर आ रहा है वहाँ पर इसे अच्छे से मिलाते हुए रखेंगे। अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाना है। तो जहाँ पर हमारा स्लीव अटैच हुआ है वहाँ से हाफ इंच का मार्जिन लेंगे हम और यहाँ पर शोल्डर का निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम आर्मोल का निशान लगाएंगे यहाँ से। अब यहाँ से हम आर्मोल के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे स्ट्रेट। उसके बाद हम इसे एज it is draw कर लेंगे नीचे बॉटम तक। अब यहाँ पर देखिए लेंथ आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको लेंथ कम चाहिए तो इस तरह से इसे फोल्ड करना है और इतनी लेंथ ले लेनी है। अगर लेंथ ज़्यादा चाहिए तो आपको लेंथ नीचे से बढ़ा लेनी है। तो मैंने यहाँ पर 44 इंच की लेंथ ली है टोटल। अब यहाँ पर हम नेक विड्थ का भी निशान लगा लेंगे। तो अभी हम कुर्ती को साइड में रख लेंगे। अभी जो हमने आर्मोल का निशान लगाया है वहाँ से हम अंदर की तरफ लाइन ड्रा करेंगे और इस लाइन को हम शोल्डर से स्ट्रेट जॉइन कर लेंगे इस तरह से। अब यहाँ पर हम वन इंच पे मार्क करेंगे और आर्मोल की गोलाई दे देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है। अभी यहाँ से हम वन इंच अंदर की तरफ मार्क करेंगे और इस पॉइंट को हम ऊपर शोल्डर से जोड़ देंगे स्ट्रेट।
और उसके बाद हम इस लाइन से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब ये हमारी फिटिंग वाली लाइन है तो इसके बाहर से हमें मार्जिन लेना है डेढ़ से दो इंच का। तो यहाँ पर मैं दो इंच का मार्जिन ले रही हूँ पूरा नीचे तक। तो इस तरह से पूरे में हम दो इंच का मार्जिन बढ़ाते हुए जाएंगे। और इन निशानों को जोड़ देंगे। अब ये हमारा हिप का निशान है, यहाँ से हमारा स्लिट आएगा तो हम यहाँ पर एक निशान बना लेंगे। तो नेक की Cutting हम बाद में करेंगे, अभी सबसे पहले हम बैक आर्मोल से Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कुर्ती की Cutting कर ली है। अभी जहाँ से हमारा स्लिट आएगा वहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे। उसके बाद ये नेक विड्थ है, वहाँ पर भी हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। और ये जो फिटिंग वाली लाइन है यहाँ पर भी हम छोटा सा कट लगा लेंगे, इससे हमें फिटिंग करने में आसानी होगी। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख लेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे। और अभी हम फ्रंट आर्मोल की Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट आर्मोल की Cutting कर ली है। तो ये फ्रंट का पार्ट है और ये हमारा बैक का पार्ट है। अभी हम स्लीव्स की Cutting करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी हमें कुर्ती के स्लीव्स को इस तरह से रखना है। यहाँ पर फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है और स्लीव को हमें अच्छे से एडजस्ट करते हुए यहाँ पर रखना है। ये जो शोल्डर का निशान है ये बराबर हमें इस कपड़े से मैच करना है। और इस फैब्रिक की जितनी लेंथ है मैं उतनी ही लेंथ रख रही हूँ। तो मैंने ये ट्वेल्व इंच की लेंथ ली है फैब्रिक की। और अभी आपको लेंथ अगर ज़्यादा करनी है तो आपको फैब्रिक यहाँ से बढ़ाना होगा। तो ये मैं इतना ही रखूँगी लेंथ स्लीव का। अभी हम यहाँ पर आर्म होल का निशान लगा लेंगे और बाकी हम एज it is इसे ड्रॉ कर लेंगे।
अभी हम कुर्ती को उठा के साइड में रख लेंगे। अब यहाँ से हम स्लीव का शेप देंगे इस तरह से। तो ये हमारा बैक का स्लीव होगा और अभी फ्रंट स्लीव के लिए हम हाफ इंच अंदर से ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। ये हमारा फ्रंट में आएगा। अब यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे साइड से। तो इस तरह से स्लीव की मार्किंग हो गई है। अभी हम Cutting करेंगे। सबसे पहले हम बैक आर्मोल से Cutting करेंगे। अब यहाँ पर सेंटर में एक कट लगा लेंगे जिससे कि स्लीव अटैच करने में आसानी होगी और यहाँ पर फिटिंग का जो निशान है वहाँ पर भी कट लगा लेंगे। अभी हम स्लीव्स को ओपन करेंगे। और उसके बाद हम फ्रंट का आर्म होल कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। तो ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स है। तो इस तरह से हमने कुर्ती की और sleeves की Cutting कर ली है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो Subscribe भी कीजिए। Thank you.